तो आज अस्टमी और नवमी दोनों ही है तो अस्टमी की अंजली हम लोग सुबा देने नहीं जा पाए क्योंकि मम्मी की बहुत जादा तवेत खराब थी और इसलिए ना हम लोग नवमी की पूझा के लिए जा रहे हैं अभी तो मैं मम्मी हम दोनों ने ना ट्वीनिंग करने ममी कल अपनी golden वाली साडी पहनने वाली है या फिर शायद इस दुर का पुझा में वो पहनना होगा नहीं तो next अभी देखते हैं ममी कप पहनेंगी वो साडी तो अभी हम लोग मंदिर के लिए निकल रहे हैं चीनी ने आज लहंगा पहना हुआ है और मैंने उसका बहुत ज़्यादा क्यूट साइक हैर स्टाइल किया हुआ है कलरफुल रबर बेंड के साथ कलरफुल बीट्स के साथ तो आप लोग बताओ आप लोग को कैसा लग रहा है चीनी का हैर स्टाइल प्लीज कब बताना कॉमेंट बॉक्स में तो आज ना जीनी के साथ साथ ना उसके पापा और उसके दादा जी ने भी ना उसी कलर की ड्रेस पहने हुई है पापा पहले शर्ट पैन रहे थे तो पापा ने जब देखा कि उनकी पास भी इस कलर का कुर्टा पैन लिया तो हम लोग अभी मंदीर आ गये हैं तो अभी नवमी की आरती भुख चाड़ा के आरती की जा रही है अब यहां पर नवमी के हवन होने की तयारी हो रही है तो अभी हवन स्टार्ट नहीं हुआ है बस कुछी टाइम में स्टार्ट हो जाएगा हवन यहां पर तो हम लोगों ने भोग खा लिया है मैंने और ममी ने बाकी मासी लोगों ने भी शायद खा लिया है क्योंकि अभी तो यहां पर दिख नहीं रहे हैं और बाकी सब लोग अभी खा रहे हैं चीनी को अभी उसके पापा ने पकड़ा हुआ था तो उसी मौके पे मैंने और ममी द तो हम लोग निकल गए कुर्शी नगर के लिए और यह रास्ते में इतने सुन्दर सुन्दर पीड़ पौधे पुरा ग्रीन ग्रीन रास्ता था और यहां पे कास फूल इनको तो देखके एक दब मन करता है ना कि देखते ही रहूं मेरे हभी और मेरे तो देवर वो तीनों ही नहीं आये हैं वो तीनों कल की प्रिप्रेशन के लिए वहीं पर रुके हैं क्योंकि अभी बहुत सारी मार्केटिंग करना बाकी है कल मंदिल में हम लोग भोग देने वाले हैं सबको खिलाने वाले हैं तो उसी की प्रिप्रेशन के के लिए वो लोग वहाँ पे हैं सब कुछ मार्केटिंग करने के लिए कुर्शी नगर आते आते ना हमने काफी सारे पंडाल देखे लेकिन कुर्शी नगर में जब पहुचे ना तो यहाँ पर जितने भी सब पंडाल थे वो उतर के देखने वाले थे गाड़ी में से कोई भी नहीं दिख रहा था कि अंदर मूर्तियां कैसी हैं तो हम लोग एक पंडाल में उतरे तो अभी तो पूझा का टाइम है हर जेगा मेला लगा हुआ है तो पंडाल से निकलते हैं यहाँ पर भी काफी सारी शौप थी बच्चों के खिलोने के लिए तो मामी यहाँ से ना चीनी के लिए खिलोना चूज कर रहे थी कि क्या ले तो मैंने सोचा क्यों ना उसके लिए यह कैट ले लेुए तो वो पूछी रही थी कि क्या लूटो एक लिए बॉल और एक डॉल ली रही है चीनी रही ना डॉल पकड़ने के बाद फिर वो छोड़ी ने ली थी डॉल तो मासी ने उसको भी खरीद के दिया और यहाँ पर किचन सैट देखिए तो यह ना हम यह व जाए ऐसा हो ही नहीं सकता है तो फुषिन अगर पोचने के बाद ही पापा ने कॉल कर दिया था जब हम निकलने वाले थे काली वाड़ी से तो वह अभी हमें पिक करने के लिए हैं और अभी आगे हम उनके घर तो वह लोग यहां पे रेंट पे रहते हैं और यह पूरा जो स् थी ती सारा टाइम हुआ हम लोग आगए हैं सेकेंड फ्लोर में और सामने से वियू कुछ ऐसा है और यहां पर ना जो दादी जी हें उन्होंने भी काफी सारे प्लांट्स लगाये वह और निम्बू का पौदा भी लगाया हुँ जिसमें काफी सारे निम्बू लगे वए प्राइब प्राइब और बात्रूम नहीं यापे यह तरहा है कि इसपी आपने नहीं जिए आपके कि आपके यह प्राइब और पर बात्रूम नहीं यहां इतने चोटे से प्लांट में इतने सारे निम्बू लगे हुए थे तो वही सब दिखा रही थी एक्चली यह दादी जी नहीं है नानी जी है मैं थोड़ा गन्फ्यूज हो गई थी पहले तो यहां पर अभी हम लोग निकलने वाले हैं हम लोगों ने अभी चाई पी और नानी ने गुलाब जामून बनाए थे गरम गरम तो हमने गुलाब जामून भी खाए तो काफी जादा लेट हो गया है अभी साड़े पास बच चुके है घर जाते जाते काफी लेट हो जाएगा बत अभी हम ना पहले यहाँ से जाते ही पहले कालीवारी में पहले जाएंगे क्योंकि वहाँ पे अभी रात मैं आरती होने वाला है डांडिया, dance होने वाला है प्रोग्राम तो यहाँ पे ना इस मेले में हम लोगों का जाने का बहुत जादा मन था तो जब हम जा रहे थे न कूरशी नगर को तब plan में रहे थे कि यहां पर देखेंगे तो फिर सब लोगों ने बोला कि जब हम return आएंगे तब जाएंगे लेकिन अभी return जाते time इतना time हो गया है, इतना late हो गया है तो अब हमारा जाना cancel हो गया है य होके आए तो मुझे बड़ा अप damn दादी के साथ इतना enjoy कर रही है cooler के सामने dance कर रही है आज कल ना चीनी थोड़ा थोड़ा dance करती है जैसी music बचता है ना अपना सर हिलाना हाथ हिलाना तो आज कल बड़ा enjoy करती है music ये डांडिये वाला plan बिल्कुली unplanned था तो कोई prepare नहीं था नाई हमने पहले से कोई preparation की थी तो जिसको जैसा step आता था हम सब लोग वैसी step कर रहे थे रिया मामी जो है ना वो सब को सिखा रही थी कि ऐसा ऐसा करो ये वाला step करते हैं ये वाला step करते हैं लेकिन हम लोग करते करते ना फिर देख रहे थे कि कोई कुछ कर रहा है तो कोई कुछ कर रहा है इसलिए साव अपने मन का step कर रहे थे क्योंकि हमने इस बार ना बहुत जादा enjoy किया इस दिन और ऐसा लग रहा था ना इतनी जल्दी दुर्गा पूजा चले जा रहा है आजकल तो हर जगाई डांडिया नाइट होता है तो आप लोगों मैंसे कौन-कौन गया डांडिया खेलने के लिए हम लोग के यहाँ पे भी काफी 30 जगों पे हो रहा था लेकिन हम लोग नहीं जा पाए क्योंकि चीनी छोटी है अभी थोड़ी बड़ी हो जाएगी फिर हम लोग भी जाएंगे आज हम लोग पूरा दिन बस नाचने में लगे थे, पूरा दिन नाचने का मतलब है कि घुमने में लगे थे, पहले मंदी रहे, मंदिर से कुर्शी नगर गए, अभी यहाँ पे सब लोग आरती कर रहे हैं माकी, तो आरती में हम लोग यह धुनूची वाला डांस करते हैं, ज इसलिए मैं उसको कार में ले गई थी सुलाने के लिए, तो वो सो भी गई थी, वो एक देड़ घंटा सोई थी, मैं मासी, मौसा जी, मामी, हम लोग कार में बैठे हुए थे, ममी, पापा और मामा यहाँ पे डांस कर रहे थे, तो ये वीडियो ना मैंने किसी से ली है, उन् मैं नहीं करती लेकिन मैंने थोड़ा सा किया था, शायद वो क्लिप मैंने आपको शॉर्ट फीड में शेर भी की थी, और ये वाला जो आज का दिन का ब्लॉग है, आप लोग को कैसा लगा, प्लीज बताना कॉमेंट्स में, और आप लोगोंने कैसा इंजॉय किया, इस बार दुरगा पूजा वो भी बताना, आज के दिन ना हमको घर जाते जाते काफी जाता टाइम लग गया था, हम लोग यहाँ पे साड़े ग्यारा बजे तक थे, और घर जाते जाते हम लोग को एक बजी आ था, क्योंकि रास्ते में भी काफी जाता ट्रैफिक था, और हम लोग रास्ते से खाना भी खाके गए थे, और बाकी जो तीन लोग घर पे हैं, मेरे हबी और मेरे दो देवर, उन लोग के लिए खाना भी पैक करवा के लेके गए थे, इसलिए ना काफी जादा टाइम लगया था, इतनी रात हो गई थी कि हमको बाहर भी कुछ नहीं मिल रहा था आप लोगों को तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजेगा और कॉमेंट्स में जरूर बतायागी आप लोगोंने नवमी डे कैसे इंजॉय किया, फिर मिलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए बाई